नमस्कार दोस्तों, all money mantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी angel one app use करते होंगे Trading के लिए तो आपने देखा होगा कि जब आप Delivery के स्टॉक को बेचते हैं तो पोजीशन के अंदर Profit और Loss दिखाता है। ये Profit Loss क्यों दिखाता है और हमें कौन सा Profit मिलेगा, जो यहाँ पोजीशन के अंदर दिख रहा है ये वाला मिलेगा या जो पोर्टफोलियो में दिख रहा था वो वाला Profit मिलेगा। और अगर हम फिर से इसी के ऊपर क्लिक करके जो हमारी ओपन पोजीशन है इसके ऊपर क्लिक करके इसको एग्जिट कर दें तो क्या होगा। तो ये सारे सवाल के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आएगी तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने टाटा पावर कंपनी का पचहत्तर स्टॉक खरीदा था दो सौ रुपये के भाव पर, काफ़ी दिन हो गया, और इसको आज मैंने दो सौ छब्बीस रुपये बीस पैसे के भाव पर बेच दिया है पूरा स्टॉक। पचहत्तर शेयर मेरे पास था, वो पचहत्तर शेयर मैंने बेच दिया है। तो यहाँ जो Profit Loss दिखा रहा है इससे मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे वो Profit या Loss मिलेगा जो मैंने पोर्टफोलियो में देखा है। ठीक है, अब पोर्टफोलियो में मैंने 200 के भाव पर खरीदा था, अभी 226 के भाव पर बेचा है, तो छब्बीस रुपये बीस पैसे पर क्वांटिटी के हिसाब से मुझे Profit हुआ है, वही Profit मुझे मिलेगा। ठीक है, यहाँ कितना भी Profit दिखा दे, कितना भी Loss दिखा दे, इससे मुझे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। आपके पोर्टफोलियो में अगर आपको Profit दिखा रहा था तो आपको Profit मिलेगा, अगर आपको Loss दिखा रहा था उस टाइम पे जब आपने बेचा तो आपको Loss बुक होगा। क्लियर। अब देखिए दूसरा सवाल आता है कि यहाँ पर Loss Profit दिखाता क्यों है। तो देखिए इसका एक सिंपल सा रीजन है, जब भी आप किसी पोजीशन को ओपन छोड़ते हैं तो यहाँ Profit Loss कैलकुलेट होगा। चाहे आपने किसी शेयर को पहले खरीद लिया है, शेयर आपने खरीदा, उसके बाद यहाँ Profit Loss दिखाना शुरू हो जाएगा क्योंकि वो पोजीशन ओपन हो गई। जब शेयर को आप बेच देते हैं तब जाके पोजीशन क्लोज हो जाती है। तो जब पोजीशन क्लोज हो जाएगी तो उसके बाद कोई Profit Loss नहीं दिखाएगा। जो आपका रहेगा उस टाइम पे Profit हुआ रहेगा तो Profit बुक हो जाएगा, Loss हुआ रहेगा तो Loss बुक हो जाएगा। क्लियर। इसमें हमने पहले शेयर को बेचा हुआ है तो इसमें होगा क्या कि शाम को ये लोग चेक करेंगे। ठीक है, Profit Loss भले दिखा रहा है लेकिन ये लोग शाम को चेक करेंगे कि ये पोजीशन ओपन रह गई है तो ये पचहत्तर शेयर क्या इस बंदे के पास थे, तो वो मेरे अकाउंट में आके चेक करेगा और वहाँ उसको मिल जाएगा कि हाँ पचहत्तर शेयर पहले से थे, तो पोजीशन सेटल कर देगा। ठीक है, तो यहाँ Profit Loss दिखा रहा है, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमारी पोजीशन सेटल हो जाएगी और हमें जो पोर्टफोलियो में Profit दिख रहा था वो Profit हमें दे दिया जाएगा, ये पोजीशन कंप्लीट हो जाएगी। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं कुकू एफ एम ऐप के बारे में बताना चाहूँगा। ये एक ऐसा ऐप है जिसके ऊपर आप अच्छी अच्छी किताबों की ऑडियो सुन सकते हैं, फाइनेंस से रिलेटेड किताबें हों चाहे स्टॉक मार्केट से रिलेटेड किताबें हों। ऐसी ही एक फेमस किताब है रिच डैड पुअर डैड, जिसमें बताया गया है कि अमीर लोग कैसे पैसे को काम पर लगा करके पैसे से पैसा कमाते हैं। एक अमीर व्यक्ति किस तरीके से पैसे को मैनेज करता है, एक गरीब व्यक्ति अपने पैसे को किस तरीके से मैनेज करता है।
तो ये एक अच्छी किताब है, इसके ऑडियो को भी आप सुन सकते हैं कुकू एफएम ऐप के ऊपर। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर क्लिक करके आप कुकू एफएम ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं और अपनी पसंदीदा किताब सुन सकते हैं। अच्छी बात यह है कि अगर आप कूपन कोड एम एम फिफ्टी अप्लाई कर लेते हैं तो तीन सौ निन्यानवे रुपये का जो प्लान है ये आपको एक सौ निन्यानवे में मिल जाएगा पूरे एक साल के लिए। यहाँ पर 50% डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। ये ऑफर केवल पहले 250 सब्सक्राइबर के लिए है।
दोस्तों यहाँ पर एक और सवाल आ जाता है कि अगर हम ये जो पोजीशन के अंदर हमारा ओपन पोजीशन पड़ा हुआ है, भले हमने Delivery के शेयर को बेचा है, लेकिन अगर हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे कि एग्जिट का ऑप्शन आता है, यानी इसको पोजीशन को फिर से एग्जिट कर सकते हैं। तो अगर ऐसा कर दें, एग्जिट करने का मतलब होगा कि हमने सेल किया हुआ है, ये बाई हो जाएगा फिर से। और अगर ऐसा कर दें तो क्या होगा? तो देखिए अगर आप यहाँ से पोजीशन को एग्जिट करते हैं, यानी इस स्टॉक को जिसको आपने बेचा है फिर से खरीद लेते हैं, तो यहाँ पर जो Profit Loss दिख रहा होगा वो बुक हो जाएगा। अगर यहाँ Profit दिख रहा है तो Profit बुक हो जाएगा, Loss दिख रहा है तो Loss बुक हो जाएगा। और आपके पोर्टफोलियो में जो शेयर था, जो स्टॉक आपके पहले पड़े हुए थे, वो वैसे के वैसे ही पड़े रहेंगे, उसमें फिर कोई चेंज नहीं होगा। ये बिल्कुल शॉर्ट सेलिंग हो जाएगा। जैसे आप पहले बेचते हैं शेयर को और बाद में खरीद के पोजीशन को सेटल कर देते हैं इंट्राडे Trading के दौरान, शॉर्ट सेलिंग करते हैं, ये बिल्कुल वही चीज़ हो जाएगा। तो यहाँ पर क्लियर पॉइंट ये समझिए कि जब भी आप होल्डिंग के शेयर को बेचते हैं तो उसको दोबारा से एग्जिट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ Profit Loss दिखाता रहे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा।